आपकी worksheet नंबर थर्टी थ्री तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे। हिंदी की worksheet है, लिख लेंगे, डेट डाल देंगे, क्लास सब्जेक्ट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम आप लोग लिख लेंगे। गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। चलिए आज हिंदी की worksheet आई है, इसी को हम पढ़ना शुरू करते हैं। टिकट एल्बम वाला जो हम चैप्टर पढ़ रहे थे उसको ही आगे हम कंटिन्यू करेंगे। तो देखिए यहाँ लिखा है, पिछले काय पत्रक में हमने पढ़ा कि राजप्पा को लगा उसकी एल्बम अब कूड़ा हो गई है। उस दिन उसने जैसे तय किया था, कर लिया था कि वह नागराजन को बेवकूफ़ बनाकर उससे अच्छे अच्छे टिकट झाड़ लेगा। तो झाड़ लेगा का मतलब क्या होता है, उससे निकलवा लेगा, ठीक है। राजप्पा नागराजन के घर पहुंच गया है। अब आगे तो अब आपको पता था कि किस तरह से उसकी मेहनत करके उसने टिकट्स जमा किए थे और बाद में जब नागराजन को उसके मामा जी ने टिकट एल्बम भेज दिया तो राजप्पा के टिकट एल्बम की वैल्यू ख़त्म हो गई थी लड़कों में। तो ये सब देखते हुए उसे बहुत गुस्सा भी आ रहा था और उसने ये फैसला किया था कि अब वो नागराजन के पास जाके एल्बम को जो उससे अच्छे अच्छे टिकट्स है वो निकाल लेगा, उसे बेवकूफ़ बना के। अब हम आगे बढ़ते हैं। कुछ देर बाद नागराजन की बहन कामाक्षी ऊपर आई, ठीक है, क्यों? क्योंकि नागराजन तो है नहीं, लेकिन कामाक्षी ऊपर आई, बोली भैया शहर गया है। अरे हाँ, तुमने भैया का एल्बम देखा? उसने पूछा। ये कामाक्षी बात कर रही है, ठीक है। कामाक्षी ने नागराजन से कहा कि भैया शहर गया है और तुमने भैया का एल्बम देखा। हम्म, राजप्पा को हाँ कहने में थोड़ी सी हड़कड़ी हो रही थी, यानी उसे थोड़ी घबराहट हो रही थी कि अरे मैं हाँ कैसे बोलूँगा। हाँ, बहुत सुंदर एल्बम है ना, सुना है स्कूल भर में किसी के पास भी इतना अच्छा एल्बम नहीं है, इतना बड़ा इतना अच्छा एल्बम नहीं है, ठीक है। तुमसे किसने कहा? भैया ने। वह कुड़ गया, ठीक है, यानी अब उसने पूछा कि हाँ ये बात तुमसे किसने की? भैया ने कही। तो वो कुड़ गया, जल गया। कुड़ना माने क्या होता है? जल जाना, है ना, गुस्सा आ जा हो जाना। बड़े से क्या मतलब हुआ? आकार में बड़ा हुआ तो एल्बम बड़ा हो गया क्या? अब देखिए वो जल के किलस के जवाब दे रहा है कि बड़े से क्या मतलब है तुम्हारा, अगर कोई चीज़ आकार में बड़ी है it's mean कि वो बड़ी हो गई, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। उसकी चिड़चिड़ाहट साफ थी, यानी कि वो जो चिढ़ रहा था, वो जो कुड़ रहा था, ठीक है, वो चीज़ें उसकी साफ नज़र आ रही थी कि वो चिढ़ रहा है। कामाक्षी कुछ देर तक वहीं रही, फिर नीचे चली गई, ठीक है। थोड़ी देर तक वो भैया के दोस्त के पास बैठी और उसके बाद वहाँ से चली गई। राजप्पा मेज़ पर बिखरी किताबों को टटोलने लगा। अब राजप्पा जो है उसके दिमाग में थोड़ा सा शैतान आया और उसने कहा कि बेटा अब तू यहाँ से अगर तुझे एल्बम मिल जाती है तो एल्बम ले ले, और अगर कोई अच्छा सा टिकट मिलता है तो ले ले, है ना। तो उसी को देखते हुए उसने क्या करा, टटोलना शुरू कर दिया। अचानक उसका हाथ दराज के ताले से टकरा गया, ठीक है। अब उसको दराज का ताला यानी दराज ड्रॉर कहते हैं ना, तो ड्रॉर के उसके ड्रॉर से टकराया उसका हाथ। उसने ताले को खींच कर देखा, ताला बंद था, क्यों ना उसे खोल कर देख लिया जाए। यानी अब दराज में बंद है ताला, तो देखिए जब किसी चीज़ में अच्छी चीज़ रखी जाती है कोई ड्रॉस में या आ, किसी में, तो उसमें आप ताला लगा लेते हैं या उसको अच्छे से बंद कर देते हैं ताकि आसानी से हर कोई ना खोल पाए। हम्म।
तो उसके दिमाग में भी खुराफात आई, उसके दिमाग में भी शैतान आया और उसने सोचा इसमें ताला, इसका मतलब एल्बम यही होगी। मेज़ पर मेज़ पर से उसने चाबी ढूंढ निकाली। अब चाबी भी उसने मेज़ पर ही रखी थी तो उसने फ़ौरन ही ढूंढ ली। सीढ़ियों के पास जाकर उसने एक बार देखा, उसने दोबारा मतलब क्योंकि कमरा ऊपर था, अभी हमने पढ़ा था ना पिछली worksheet में, तो उसने एक बार झांक के देखा कि कहीं कोई ऊपर तो नहीं आ रहा है जो मुझे इस तरह से तलाशी लेता देख ले। फिर जल्दी से दराज खोली, एल्बम ऊपर ही रखा हुआ था, पहला पृष्ठ खोला, उस, उन वाक्यों को उसने दोबारा पढ़ा जिसमें लिखा था कि जो चोर जो चोरी करेगा, पढ़ा था ना पिछली बार कि एल्बम को चोरी करने वाले तेरा मुंह काला, इस तरह से लाइक लिखा हुआ था कोटेशन, है ना। ये एल्बम मेरी थी, मेरी है और मेरी रहेगी जब तक सूरज चांद रहेगा, ये सारा इस तरह से कोटेशन लिखी हुई थी, याद हो अगर आपको तो, ठीक है। तो इस तरह से उसने उनको दोबारा से पढ़ा, उसका दिल तेज़ी से धड़कने लगा था, क्योंकि देखिए गलत काम आप जब भी करते हैं तो आपका जो ज़मीर है ना, आपका जो दिल है, वो आपको मना करता है कि बेटा गलत काम मत करो, गलत चीज़ है ये। हम्म, लेकिन क्या है, शैतान हमें बहकाता है कि नहीं नहीं कर लो, कुछ नहीं होता, है ना। तो वही चीज़ उसके साथ हो रही थी कि उसका दिल उसे मना कर रहा था कि मत करो, ये काम गलत है। एल्बम को झट कमीज़ के नीचे खोस लिया और दराज को बंद कर दिया। उसने क्या करा, फटाक से एल्बम को अपनी कमीज़ में छुपा लिया और दराज को बंद करके वहाँ से सीढ़ियों से उतरकर घर की ओर भागा, यानी अब अपने घर गया। घर जाकर सीधे पुस्तक की अलमारी के पास गया और पीछे की ओर एल्बम छुपा दिया, यानी अब जो उसकी बुक शेल्फ थी उसके पास गया, जाके फटाफट उसने अपनी बुक शेल्फ में उसे छुपा दिया। उसके बाद क्या करा, उसने बाहर आकर झांका, पूरा शरीर जैसे जल, जलने लगा था, यानी उसको भाई जब आप कोई चीज़ गलत करके आते हैं तो आपको अंदर से घबराहट होती है, डर लगता है, है ना। तो वही चीज़, वही हालत उसकी थी। गला सूख रहा था और चेहरा जो है, चेहरे का तालमेल बिगड़ा हुआ था, यानी तालमेल ख़राब होने लगा था, घबरा रहा था वो। कुल मिला के बात ये है। रात आठ बजे अप्पू आया। अब उसका एक और दोस्त है, उसका नाम है अप्पू, वो रात में आठ बजे आया। हाथ पाँव हिलाकर उसने पूरी बात सुनाई, यानी कि जब हम बात करते हैं, कोई इंटरेस्टिंग बात बताते हैं, वो अच्छी भी हो सकती है और बुरी भी हो सकती है। इंटरेस्टिंग का मतलब ये कि जिसमें लोगों को सुनने में मज़ा आए, है ना। तो इंटरेस्टिंग जब हम बात बताते हैं तो हम हाथ हिला के और थोड़े से हाव भाव के साथ बोलते हैं ना, उसने भी वैसे ही सारी कहानी सुनाई। तूने सुना तुमने, नागराजन का एल्बम खो गया है, हम दोनों शहर गए हुए थे, लौट कर देखा तो एल्बम एल्बम गायब। यानी वो क्या बोलता है कि हम दोनों शहर गए हुए थे, जब शहर से वापस आए तो देखा कि एल्बम गायब है। राजप्पा चुप रहा, क्यों? क्योंकि वो तो उसी ने चुराया था। उसने अप्पू को किसी तरह टाला, यानी कि वहाँ से हटाया, भगाया कि ठीक ठीक यार बाद में मिलते हैं, तबीयत ख़राब है, मैं थोड़ा सा काम करने जा रहा हूँ, इस तरह से उसे टाल दिया कि अब तुम यहाँ से जाओ, हम बाद में मिलेंगे। उसके जाते ही उसने झट कमरे का दरवाज़ा भेड़ा भेड़ लिया। भेड़ लिया का मतलब होता है बस सिंपल सा बंद कर लेना, उसमें कुंडी वगैरह नहीं लगाना, ठीक है। और अलमारी के पीछे से एल्बम निकाल कर उसे देखने लगा, ठीक है। उसने क्या करा, अलमारी के पीछे एल्बम रखी थी, उसे देखा, फिर उसे छुपा दिया, यानी उसने दोबारा से उसे छुपा दिया। डर था कहीं कोई देख ना ले, क्योंकि चोरी हुई थी। अब जब भाई पता चल जाए सबको कि ये चीज़ चोरी हुई है और अगर वो आपके पास निकल जाए तो कितनी बुरी बात होगी, है ना। तो उसे इस चीज़ का भी डर था कि कहीं कोई देख ना ले कि ये मेरे पास है। रात में खाना भी नहीं खाया गया। अब आपको पता है जब आप कोई गलत काम करके आते हैं तो आपकी भूख प्यास सब मर जाती है। हम्म, आपका दिमाग दिल सब उसी तरफ लगा रहता है कि अरे ये काम मैंने गलत किया, कहीं मैं पकड़ ना लिया जाऊं, और अगर पकड़ा गया तो उसका क्या अंजाम होने वाला है, किस तरह से मैं बेइज्जत होऊंगा, है ना। इंसान गलत काम कर लेता है, लेकिन जब वो इंसान अच्छा होता है ना तो उसे बाद में उस चीज़ का ख्याल आता रहता है। पेट जैसा भरा हुआ था, जाहिर सी बात है उसे टेंशन थी, टेंशन में भूख तो लगती ही नहीं है। सारा घर चिंतित हो गया, लेकिन उसका सारा घर, उसके भाई बहन मम्मी पापा सब चिंतित हो गए कि भाई इसको भूख क्यों नहीं लग रही है, रात में खाना क्यों नहीं खा रहा है ना। उसका चेहरा भी भयानक हो गया था, यानी उसको घबराहट हो रही थी, उसके चेहरे पे भी डर साफ नजर आने लगा था। रात उसने सोने की भी कोशिश की लेकिन नींद नहीं आई। क्यों? क्योंकि उसके दिमाग में यही चीज़ चल रही थी कि अगर कहीं मैं सो गया और कोई मेरे कमरे में आया और उसे वो एल्बम मिल गई, फिर क्या होगा मेरे साथ, समझ रहे हैं। तो क्या है, एल्बम सिरहाने तकिए के नीचे रखकर सो गया। उसके बाद उसने क्या करा, एल्बम को अपने तकिए के नीचे रखा, फिर सोया कि अगर कोई मेरा तकिया उठाएगा तो मेरी आँख खुल जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से ये चैप्टर होता है। अब देखते हैं आगे कि इसको कैसे इंसल्टिंग, इसको मतलब इंसल्ट होता है या नहीं होता, कैसे उसकी एल्बम राजप्पा को वाप-, राजप्पा वापस करेगा या नहीं करेगा, या नागराजन को पता चल पाएगा कि नहीं चल पाएगा कि राजप्पा पास एल्बम है उसकी। तो इसके लिए आप लोग अपने बुक से चैप्टर को भी पढ़ सकते हैं, नहीं तो नेक्स्ट worksheet में जब आएगा तब मैं आपको पढ़ाऊंगी। चलिए तो फिलहाल आपके प्रश्न उत्तर हैं, इनको कर लेते हैं। तो पहला प्रश्न आपको दिया है, नागराजन की बहन कामाक्षी और राजप्पा के बीच क्या-क्या बातचीत हुई। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं कि दोनों के बीच में क्या बातचीत हुई थी।
से यहाँ से लिखेंगे कामाक्षी और राजप्पा के बीच में एल्बम को लेकर ही बातें हुई, है ना, कि एल्बम अच्छी है और एल्बम बड़ी है, है ना, इसी इसी रिगार्डिंग बातें हुई दोनों में। तो आप यही आंसर लिख लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है आपको, एल्बम चुराते समय राजप्पा किस मानसिक स्थिति से गुजर रहा था। ठीक है, तो अब देखिए जब आप कोई गलत काम करते हैं तो आपका जो मानसिक स्थिति होती है ना वो वैसे भी ख़राब हो जाती है, हम्म, डर लगता है आपको, आपका दिल घबराता है, है ना। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं worksheet के अकॉर्डिंग। तो आप इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, एल्बम चुराते समय राजप्पा का दिल तेज़ी से धड़क रहा था, है ना, क्यों उसे घबराहट हो रही थी। लिख लेंगे आप लोग। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। या नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है आपको, राजप्पा को नींद क्यों नहीं आ रही थी। तो देखिए जब भी हम कोई गलत काम करते हैं ना या कोई शैतानी करते हैं तो फिर हमें नींद अपने आप नहीं आती। क्यों? क्योंकि हमें ये डर लगा रहता है कि कहीं अगर पकड़े गए तो पिटाई ना हो हमारी, है ना। तो इस वजह से बचे बचे फिरते हैं और दिमाग में वही टेंशन घूमती रहती है कि हमने ये शैतानी की है, अब पकड़े जाएंगे तो पिटाई होगी, इसलिए हमें नींद नहीं आती टेंशन के मारे। हम्म, चलिए इसका आंसर देख लेते हैं हम लोग।
तो देखिए आप आंसर यहाँ से लिखेंगे क्योंकि उसने गलत काम किया था, है ना, चोरी की थी, चोरी करना तो गलत काम होता है, तो इसे पकड़े जाने का डर था इसलिए उसको, है ना, उसको पकड़े जाने का डर था कि कहीं मैं पकड़ ना लिया जाऊँ, अगर मैं पकड़ा गया तो फिर पिटाई होगी, पिटाई ना भी हो, देखिए सबसे बड़ी चीज़ होती है इंसल्ट होना, जब सबके सामने इंसल्ट की जाती है तो वो ज़्यादा बुरी लगती है ना, पिटाई से इतना फ़र्क नहीं पड़ता, जब आपकी सबके सामने बेइज्जती होती है तो वो ज़्यादा बुरी चीज़ है, ठीक है। तो आप इस तरह से लिख सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो देखिए अब आपका यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, कहानी से ऐसे शब्द छांटिए जो आपने पहली बार पढ़े या सुने हैं। तो मेरे लिए तो ऐसे कोई भी शब्द नहीं है जो मैंने पहली बार पढ़े या सुने हों। ये हर बार क्वेश्चन ऐसे ही दे देते हैं, लेकिन फिर भी हाँ यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसी ज़रूर आई हैं जो हो सकता है आपने पहली बार सुनी हो। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे लिखा है कुड़ना, है ना, तो हो सकता है या ये टकरा टरकाया, हम्म, तो ये सारी चीज़ें हो सकता है आपने पहली बार सुनी हो। अगर ऐसा है तो आप इसे लिख सकते हैं, चिड़चिड़ाहट, है ना। तो ये वर्ड्स ऐसे हैं जो आ, हो सकता है आप पहली बार सुन रहे हो, अगर ऐसा है तो आप इन्हें लिख सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि मैम ये वाले वर्ड्स हमने पहली बार सुने हैं तो आप उनको लिख सकते हैं। तो इसका मतलब यही ये क्वेश्चन आपको खुद करना है। पिछली बार worksheet में काफ़ी बच्चे कह रहे थे मैम आपने फोर्थ का आंसर नहीं कराया, मैम आपने फोर्थ का आंसर नहीं कराया। बेटा मैं इसमें आपको क्या कराऊँ, हो सकता है मैं कोई वर्ड्स लिखूँ वो आपने पढ़ रखे हों और जो ऐसे हैं ना लिखूँ वो आपने पढ़ नहीं रखे हों, फिर क्या करूँगी। तो इसलिए ये आप लोग आंसर खुद करेंगे। आपको इसमें ऐसे वर्ड्स लिखने हैं ऊपर पैराग्राफ से ढूंढ के जो आपने पहली बार सुने हैं या पढ़े हैं, ठीक है। अब यहाँ आपको नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, टिकट एल्बम का शौक रखने के राजप्पा और नागराजन के तरीके में फ़र्क था। जाहिर सी बात है राजप्पा उन्हें मेहनत से इकट्ठा करता था, जबकि नागराजन को वो डायरेक्टली मामा के वहाँ से मिल गया था फ्री में। आप कौन सा तरीका अपनाओगे? तो देखिए इंसान जिस काम में जो काम आपको करना है ना उसको आप मेहनत से करें, ईमानदारी से करें, तभी वो काम परफेक्ट होता है। अगर आप सिर्फ उसे काम चलाओ करने की कोशिश करेंगे कि अरे चलो जल्दी जल्दी निपटा दो, तो वो काम परफेक्ट नहीं होता, ठीक है ना। तो मेरे ख़्याल से, बल्कि मैं ये सोचती हूँ आप सब भी ऐसे ही सोचेंगे कि हमें राजप्पा का तरीका अपनाना चाहिए कि हम जो काम करें उसे मेहनत से करें, नागराजन की तरह नहीं कि फ्री में मिल गई उसकी धौंस जमा रहे हैं। हम्म, चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर यहाँ से लिखिए, टिकट एल्बम का शौक़ रखने का दोनों का तरीका अलग है। राजप्पा मेहनत से टिकट जमा करता है, जबकि नागराजन मामा के द्वारा दी गई एल्बम से दिखनावा करता है, है ना। तो हम राजप्पा का तरीका अपनाएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं देखिए अगर देखा जाए तो राजप्पा ने भी गलत काम किया है, है ना। तो लेकिन क्योंकि अगर कंपैरिजन किया जाए तो नागराजन और ना राजप्पा में राजप्पा बेहतर है, तो इसलिए हम राजप्पा का ही तरीका अपनाएंगे। चलिए तो आज की वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं। आज की worksheet में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.